जय हिंद प्यारे बच्चों, welcome to Bharatvarsh classes. कैसे हो बच्चा आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो प्यारे बच्चों, हम लोग कक्षा सात Jcert गणित पाठ्य पुस्तक में पाठ पाँच घातांक और घात को पढ़ रहे थे। हमने बहुत ही शानदार तरीके से प्रश्नावली पाँच दशमलव एक, प्रश्नावली पाँच दशमलव दो एवं प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन के प्रश्न संख्या एक एवं दो को हल किया था। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है और आपको उन प्रश्नों में डाउट्स हो तो बच्चा आप यहाँ पे आई बटन में क्लिक करके उन वीडियो को देख सकते हो, अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। प्यारे बच्चों, आज हम लोग प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का प्रश्न संख्या तीन, चार एवं पाँच को करने वाले हैं। तो आपसे एक निवेदन है बच्चा कि आप अपने सामने कॉपी कलम निकाल के बैठोगे, क्योंकि मैथ एक ऐसा विषय है बच्चा जिसे आप याद नहीं रख सकते, उसे आप जितना लिख कर प्रैक्टिस करोगे वो चीज़ें आपकी और अच्छी होती जाएगी। तो आपको अपनी कॉपी में लिखना है उन चीज़ों को और जितना हो सके उसकी प्रैक्टिस कीजिए। चलिए बच्चा, प्रश्न संख्या तीन मैं आप सभी के स्क्रीन के सामने लगा रहा हूँ, आप सभी उसे पढ़िए और हम शानदार तरीके से उसे हल करते हैं। तो प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का प्रश्न संख्या तीन आप सभी के स्क्रीन में दिया गया है बच्चा, पढ़ेंगे। निम्नलिखित संख्याओं को मानक रूप में लिखिए। पहला दे रखा है सात हज़ार आठ सौ सड़सठ दशमलव नौ, हमें इसे मानक रूप में लिखना है। तो देखिए बच्चा, प्रश्न बहुत ही सिंपल है। पहला प्रश्न यहाँ पे देखेंगे कि दशमलव यहाँ पे चार अंकों के बाद है, लेकिन जब भी आपको संख्याओं को दशमलव के रूप में लिखना हो और उसको मानक रूप में, तो आप दशमलव को केवल एक संख्या के बाद ही लगाओगे। यानी पहला इसका अंक क्या है, सात, तो सिर्फ पहले अंक के बाद ही दशमलव लगेगी। लेकिन दशमलव तो यहाँ है, तो हम इस दशमलव को इधर खिसकाएंगे, यानी हम लिखेंगे सात दस, यहाँ पे सात दशमलव आठ छः सात नौ। हमने क्या किया, इस दशमलव को इधर खिसकाया। हमने कितने अंकों को खिसकाया, एक अंक, दो अंक, तीन अंक, तीन अंकों को हमने खिसकाया है। तो यहाँ पे गुना में एक हज़ार लिख देंगे। क्या लिखेंगे बच्चा, इस गुना में एक हज़ार, क्योंकि हमने दशमलव को तीन अंकों के इधर खिसकाया था। अब हम लोग एक हज़ार को घात के रूप में लिख देते हैं, तो हो जाएगा सात दशमलव आठ छः सात नौ गुना दस की घात तीन, क्योंकि यहाँ पे एक के साथ तीन शून्य है, इसीलिए इसका घात के रूप दस की घात तीन होगा। ठीक है बच्चों, तो ये इसका होगा मानक रूप। प्रश्न बहुत ही सिंपल है। आप बच्चा यहाँ पे जितनी भी संख्याएं दे रखी है उसमें आपको देखना है कि यदि पहला अंक के बाद शून्य है तब तो उसे आप ऐसे लिख दीजिए सीधा घात के रूप में, और यदि पहला अंक के बाद शून्य से बड़ी संख्या है, एक है, दो है, तीन है, तब तो आप उसे दशमलव के रूप में बदल के देखिए। आप देखिए इन इन प्रश्नों को हम इतनी आसानी से करेंगे कि आपको ये चीज़ें और भी क्लियर हो। तो प्रश्न संख्या दो दे रखा है बच्चा, छः के बाद यहाँ पे है नौ शून्य। तो यहाँ पे आप देखिए कि क्या छः के बाद शून्य से कोई बड़ी संख्या है? नहीं, शून्य से कोई बड़ी संख्या नहीं है। आपको सिर्फ इस प्रकार इस यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं बच्चों, उसमें आपको देखना है कि यदि पहले अंक के बाद शून्य से बड़ी कोई संख्या है तो अब तो आप उसे दशमलव में बदलकर मान के रूप में लिखिए, और यदि शून्य यहाँ पे पहले अंक के बाद इधर कोई भी शून्य से बड़ी संख्या नहीं है तो आप सीधे उसे घात के रूप में लिख दीजिए। जैसे प्रश्न संख्या दो दे रखा है छः शून्य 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 और शून्य शून्य शून्य। अब शुरू का अंक क्या है? छः है, तो छः लिख दीजिए और इन शून्यों को घात के रूप में लिख दीजिए। यहाँ पे नौ शून्य है तो दस की घात नौ हो जाएगा। प्रश्न संख्या दो का उत्तर होगा दस की घात दो। हमने इसे दशमलव में क्यों नहीं लिखा? क्योंकि बच्चा यहाँ पे दस जो पहला अंक है उसके बाद का जितने भी अंक है वे सभी शून्य हैं, शून्य से बड़े नहीं हैं, तो हम उसे दशमलव में नहीं बदलेंगे। हम पहला प्रश्न में देखेंगे कि पहला अंक सात है और इसके बाद का जो अंक है वो शून्य से बड़ा है, क्योंकि आठ शून्य से बड़ा है, छः सात, तो ये सभी शून्य से बड़ा है, इसीलिए हमने इसे दशमलव में बदला। इसी प्रकार आप प्रश्न संख्या तीन देखिए, पहला अंक सात है और उसके बाद का जो अंक दे रखा है सभी शून्य से बड़ा है, तो पहले हम इसे दशमलव के रूप में लिखेंगे, फिर हम उसे दस की घात के रूप में लिख देंगे। प्रश्न संख्या तीन दे रखा है सात आठ शून्य नौ सात छः चार। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे बच्चा, सबसे पहले हम इसे बदलेंगे दशमलव के रूप में। दशमलव के रूप में कैसे बदलेंगे कि पहला अंक लिखिए, उसके बाद दस ये सभी संख्याएँ दशमलव के बाद लिखिए। पहला अंक क्या है? सात है, तो सात यहाँ पे लिखेंगे सात, उसके बाद दशमलव आठ शून्य नौ सात छः चार, यहाँ पे दे रखा है सात आठ शून्य नौ सात छः चार, तो पहला अंक लिखा हमने, उसके बाद ये सभी अंक दशमलव के बाद हमने लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए दशमलव के बाद कितने अंक हैं? एक दो तीन चार पाँच छः, दशमलव के बाद छः अंक हैं, तो गुना दस यहाँ पे एक के साथ छः शून्य लगेगा, क्योंकि दशमलव के बाद यहाँ छः अंक है तो यहाँ एक के बाद छः शून्य लिख दीजिए। अब इसे लिख लीजिए, ये संख्या सात दशमलव आठ शून्य नौ सात छः चार, ये संख्या हमने लिखा, और दस के यहाँ पे एक के बाद छः शून्य है, तो यहाँ पे हम एक यहाँ दस लिखेंगे और दस की घात छः लिख देंगे, तो ये इसका मानक रूप हो जाएगा। प्रश्न संख्या चार दे रखा है बच्चों दो सौ अस्सी पैंतालीस। तो सबसे पहले हम इसे मिटा लेते हैं, इसे हम करेंगे प्रश्न संख्या चार को। देखिए बच्चा दो सौ अस्सी पैंतालीस को सबसे पहले हम लोग दशमलव के रूप में बदलेंगे।
दशमलव के रूप में कैसे बदलेंगे? पहला अंक लिखिए और दशमलव दे के बाद के अंकों को लिख दीजिए। एक बात और आपको चेक करनी है कि क्या पहला अंक के बाद का जो अंक है वो शून्य से बड़ा है। यहाँ से ये शून्य से बड़ा है, ये तो शून्य से बड़ा नहीं है, लेकिन इसके बाद का अंक बड़ा है, तो हमें इन सभी को दशमलव के बाद लिख देना है। तो दो दशमलव आठ शून्य चार पाँच। अब देखिए दशमलव के बाद कितने अंक हैं? चार अंक, यानी एक लिखिए और एक के साथ चार शून्य लगा दीजिए, क्योंकि दशमलव के बाद चार अंक है तो गुना देखिए एक के साथ चार शून्य लगा दीजिए। अब यहाँ पे दो दशमलव आठ शून्य चार पाँच का दो यहाँ पे लिखिए दो दशमलव आठ शून्य चार पाँच और यहाँ एक के बाद चार शून्य है तो दस की घात चार लिख देंगे। तो इसका उत्तर होगा दो दशमलव आठ शून्य चार पाँच गुना दस की घात चार। प्रश्न संख्या पाँचवा दे रखा है चौवन इक्यासी आठ सौ सड़सठ। तो लिखेंगे पहला अंक के बाद का जो अंक है वो सभी शून्य से बड़ा है तो दशमलव लगा देंगे पहले अंक में, पहले अंक में दशमलव लगाइए और दशमलव के बाद चार आठ एक आठ छः सात, और यहाँ पे दशमलव के बाद कितने अंक हैं? एक दो तीन चार पाँच छः, छः अंक है, यानी एक के साथ छः शून्य लगेगा। इसे मिटा देता हूँ, आपने इसे नोट कर लिया होगा। तो यहाँ पे एक के साथ छः शून्य लगा देंगे। अब हम इसे घात के रूप में बदल देते हैं, तो इसे तो ऐसे कैसे लिखिए, पाँच दशमलव चार आठ एक आठ छः सात, और यहाँ एक के बाद कितना शून्य है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो दस की घात छः लिख देंगे। ये इसका उत्तर होगा। अच्छा, ये पांचवा प्रश्न है, इसे मैं पांचवा कर देता हूँ। प्रश्न तो प्रश्न संख्या छः दे रखा है सात आठ आठ छः दशमलव छः पाँच। इस प्रश्न में तो पहले से दशमलव है, हमें दशमलव केवल एक अंक के बाद लगाना है, लेकिन यहाँ चार अंकों के बाद दशमलव है, तो हम क्या करेंगे बच्चा, इस दशमलव को इधर खिसकाएंगे। जैसे मैं प्रश्न लिख देता हूँ सात आठ आठ छः दशमलव छः पाँच, तो हम इस दशमलव को एक दो तीन, तीन अंकों के पहले खिसका देंगे, तो यहाँ हो जाएगा सात दशमलव आठ आठ छः छः पाँच गुना, अब यहाँ पे दशमलव को हमने कितने अंकों के पहले खिसकाया, एक दो तीन, तो यहाँ पे एक के साथ तीन शून्य लगा देंगे। अब हम इस एक हज़ार को घात के रूप में लिख देते हैं, सात दशमलव आठ आठ छः पाँच गुना दस की घात तीन, ये इसका हो जाएगा मानक रूप। तो बच्चों ये था प्रश्न संख्या तीन, आशा करता हूँ कि आपने नोट किया होगा। चलिए अब हम करते हैं प्रश्न संख्या चार को। प्रश्न संख्या चार है, बॉक्स में दी गई सूचनाओं में आने वाली संख्याओं को मानक रूप में लिखकर अवरोही क्रम में लिखिए। सबसे पहले हम इन संख्याओं को मानक रूप में लिखेंगे, फिर उसे हम अवरोही क्रम में सजा लेंगे।
तो जैसे यहाँ दे रखा है ग्रहों के नाम बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण, इनका द्रव्यमान दे रखा है किलोग्राम में कि लगभग इतना है। अब हम इसे मानक रूप में बदलेंगे। तो मैंने आपको क्या समझाया था कि आपको देखना है कि यहाँ पे कोई संख्या दे रखी है तो क्या पहली संख्या के बाद का जो अंक है वो शून्य है या शून्य से बड़ा है, उसके बाद का जो अंक है वो शून्य है या शून्य से बड़ा है। यदि इसके बाद का जो अंक है वो शून्य से बड़ा है तब तो आप दशमलव लगा दीजिए और यहाँ पे जितने भी शून्य हैं उसको दस की घात में लिख दीजिए। जैसे यहाँ पे दे रखा है बच्चा तैंतीस, शुरू में तैंतीस है और यहाँ शून्य तीन सौ तीस, उसके बाद यहाँ पे शून्य शून्य शून्य, यहाँ पे इतना बार शून्य है। हमें सिर्फ देखना है क्या क्या शुरू के अंकों के बाद का जो अंक है वो शून्य से बड़ा है। तो यहाँ शुरू का अंक है तीन और दूसरा भी है तीन, तो दूसरा तक तो बड़ा है तो दूसरा तक हम दशमलव में लिखेंगे, यानी तीन दशमलव तीन इतना तक हम लिख देंगे दशमलव में। उसके बाद का जितना भी जीरो है उसको हम सभी लिख देंगे घातक रूप में, घात के रूप में लिख देंगे। अब देखिए हमने शुरू का अंक लिखा तीन, उसके बाद ही दशमलव लगा दिया, दशमलव लगा दिया यहाँ पे, तो इसके बाद का जितना भी अंक है वो सभी घात के रूप में आ जाएगा। अब शुरू का अंक हमने लिखा तीन, उसके बाद दशमलव लगाया, तो देखिए दशमलव के बाद अब कितना अंक होगा, यानी तीन के बाद कितने अंक हुए, तो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह पंद्रह अठारह इक्कीस बाईस तेईस, शुरू का अंक छोड़ देना है तो तेईस हो गए, तो दस की घात तेईस, यानी तीन दशमलव तीन गुने दस की घात तीन, क्योंकि पहला अंक के बाद ही हमने दशमलव लगाया था। तीन दशमलव तीन गुना दस की घात तेईस प्रश्न संख्या यहाँ पे जो बुध है उसका द्रव्यमान का मानक रूप होगा। बच्चा आपको इस प्रश्न में कोई भी ज़रा ये नहीं करना है कि बहुत ज़्यादा कठिन है, बिल्कुल कठिन नहीं है। देखिए आपको यहाँ पे जितना भी संख्याएं यहाँ दे रखी है, आप शुरू का अंक लिखो, उसके बाद दशमलव लगा दीजिए। क्या कह रहा है मैंने बात से यहाँ पे ध्यान से सुनिए। शुरू में आप शुरू का अंक लिखिए, मान लीजिए यहाँ कितना है चार, तो आपने चार लिखा, उसके बाद दशमलव लगाइए। दशमलव के बाद का जो अंक है आप उतना ही तक लिखिए जितना तक शून्य नहीं है। जैसे हमने यहाँ देखा चार, चार के बाद यहाँ आठ है तो दशमलव के बाद आठ लिखिए, आठ के बाद सात है तो सात लिखिए, यानी चार दशमलव आठ सात आपने इधर लिख दिया। इसके बाद आप देखिए कि यहाँ शून्य से लेकर पूरा ख़त्म हो रहा है, यानी शून्य से समाप्त हो रहा है, इधर भी पूरा शून्य ही चल रहा है। तो ये सभी आप घात के रूप में उसके बाद लिख दीजिए, यानी आपको इन शून्यों को लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो सीधा इसी प्रकार लिखते हैं, यानी शुरू का अंक कितना है चार, तो चार और उसके बाद है आठ और सात, इतना ही तक है शून्य से बड़ा, तो चार दशमलव आठ सात आपने लिखा। अब इसके बाद हम घात के रूप में सीधा लिख देते हैं, हमने शुरू का अंक लिखा उसके बाद ही दशमलव लगाया, तो उसके बाद कितने अंक हैं तीन, तीन छः, तीन नौ, तीन बारह, तीन पंद्रह, तीन अट्ठारह, तीन इक्कीस और तीन चौबीस। शुरू का नहीं गिनना है तो चौबीस अंक है, तो दस यहाँ पे दस की घात चौबीस हो जाएगा, यानी चार दशमलव आठ सात गुना दस की घात चौबीस, ये इसका उत्तर हो जाएगा। देखिए मैं अच्छे से जूम कर रहा हूँ। अब यहाँ पे देखिए, पर इसमें तीसरा दे रखा है पाँच, उसके बाद नौ आठ, इतना ही तक है, शून्य से बड़ा, तो पाँच दशमलव नौ आठ लिखिए, पाँच दशमलव नौ आठ लिखिए। अब दस की घात यहाँ कितनी होगी, शुरू के बाद ही हमने लगाया है तो शुरू का अंक छोड़िए, उसके बाद देखिए कितना अंक है, यानी पाँच को छोड़ के गिनिए कितने संख्याएँ हैं, तो यहाँ पे कितने अंक हैं, तो तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह तीन इक्कीस तीन चौबीस, चौबीस है, इसके दस की घात चौबीस हो जाएगा। अगला दे रखा है छः सात छः चार दो, शुरू में लिखिए छः, उसके बाद दशमलव चार दो लिखिए, इसके बाद सभी शून्य है, तो छः दशमलव चार दो गुना दस, अब दस की घात कितनी होगी, छः को छोड़ के गिनिए कितने अंक हैं, तो यहाँ से एक दो, इधर हो गया दो, इधर से गिनते तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस, यहाँ तक गिनना है तो दस की घात तेईस लिख दीजिए। यहाँ पे देखिए एक और यहाँ पे है नौ, उसके बाद सभी शून्य हैं, तो एक दशमलव नौ हो जाएगा, एक दशमलव नौ गुना दस, अब दस की घात कितनी होगी, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अट्ठारह तीन इक्कीस चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस, सत्ताईस होगा तो सत्ताईस लिख देंगे, यानी एक दशमलव नौ गुने दस की घात सत्ताईस। अब अगला दे रखा है पाँच छः नौ, नौ तक ही, उसके बाद सभी शून्य है, तो पाँच लिखिए, दशमलव लगाइए, फिर छः नौ, इतने ही लिखेंगे, पाँच दशमलव छः नौ, उसके बाद तो सभी शून्य है, तो यहाँ पे हमने शुरू के बाद ही दशमलव लगाया है, दशमलव के बाद कितने अंक आएंगे, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, छब्बीस आएगा तो दस की घात छब्बीस। यहाँ पे है आठ छः नौ आठ, यहाँ तक है शून्य से बड़ा, तो आठ दशमलव छः नौ आठ हो जाएगा, और यहाँ पे दशमलव के बाद कितने अंक होंगे, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस, पच्चीस होगा तो दस की घात पच्चीस हो जाएगा। अगला दे रखा एक शून्य दो, यहाँ पे शून्य के बाद दो है तो यहाँ तक आपको लेना है, यानी एक दशमलव शून्य दो गुना, अब यहाँ पे कितने होंगे अंक, तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह तीन अठारह तीन इक्कीस बाईस तेईस चौबीस पच्चीस छब्बीस, तो दस की घात छब्बीस, इस प्रकार बदल देना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट दे रखा है, इसे अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही क्रम का अर्थ होता है बच्चों बड़े से छोटा। अब इन संख्याओं में से सबसे बड़ा संख्या कौन सी है, कैसे हम ज्ञात करेंगे, तो आप घात से देखिए, इन अंकों में से, इन मानक रूपों में से सबसे बड़ी घात किसकी है, यहाँ पे एक दशमलव नौ गुने दस की घात सत्ताईस सबसे बड़ी यह है, तो सबसे पहले इसको लिखेंगे एक दशमलव नौ गुने दस की घात सत्ताईस, सबसे पहले ये लिख दिया हमने। उसके बाद सत्ताईस के बाद छब्बीस होता है, तो छब्बीस यहाँ पे पाँच दशमलव छः नौ वाला भी है और यहाँ पे एक और छब्बीस है जो कि दे रखा है एक दशमलव शून्य दो। तो इसमें से कौन छोटा है? सबसे अंक देखिए यहाँ पे पाँच है, यहाँ पे एक है, तो एक छोटा है, पाँच बड़ा है, तो पाँच को पहले लिखेंगे, यानी पाँच दशमलव छः नौ गुने दस की घात छब्बीस। फिर तीसरा में लिखेंगे एक दशमलव शून्य दो गुने दस की घात छब्बीस। अब छब्बीस के पहले होता है पच्चीस, तो पच्चीस का सिर्फ एक ही है, आठ दशमलव छः नौ आठ गुने दस की घात पच्चीस, तो इसे लिख देंगे आठ दशमलव छः नौ आठ गुना दस की घात पच्चीस, ये हमने लिख दिया। अब यहाँ पे नेक्स्ट लिखेंगे पच्चीस के बाद चौबीस, चौबीस में तो दो दे रखा है, यहाँ पाँच दशमलव नौ आठ और चार दशमलव आठ सात, दोनों का चौबीस घात है यहाँ। तो इसमें देखिए इन दोनों में से कौन बड़ा है, पाँच वाला बड़ा है, तो पाँच दशमलव नौ आठ गुने दस की घात चौबीस ये पहले लिखेंगे। इसके बाद लिखेंगे चार दशमलव आठ सात गुने दस की घात चौबीस, चौबीस के बाद होता है तेईस, तो तेईस का भी दो वो है, तीन दशमलव तीन गुने दस की घात तेईस, और यहाँ भी है छः दशमलव चार दो गुने दस की घात तेईस। सबसे पहले ये लिखेंगे छः वाला, तो छः दशमलव चार दो गुने दस की घात तेईस, और उसके पहले लिख देंगे यहाँ तीन दशमलव तीन गुने दस की घात तेईस। इस प्रकार हमें लिखना था। तो बच्चों ये थे प्रश्न संख्या चार। आशा करता हूँ कि आप लोगों ने नोट किया होगा। करते हैं प्रश्न संख्या पाँच को। बच्चों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने बच अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन का अंतिम प्रश्न दे रखा है, बॉक्स में दी गई सूचनाओं में आने वाली संख्याओं को मानक रूप में लिखकर आरोही क्रम में लिखिए। कालाहारी दक्षिण Africa, Thar Bharat, Gibson Australia, Great Victoria Australia, Sahara Africa. एक बात और आपको ये चीज़ें ध्यान में रखनी है कि कालाहारी मरुस्थल कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका में। थार मरुस्थल भारत में है, गिब्सन ऑस्ट्रेलिया में है, ग्रेट विक्टोरिया ऑस्ट्रेलिया में, सहारा उत्तर अफ्रीका में है। ये चीज़ें कई बार आपको जनरल नॉलेज में पूछी भी जाती है। चलिए इनके प्रश्नों को करते हैं। तो हमें इसे मानक रूप में बदलना है। बिल्कुल प्रश्न संख्या हमने चार इसी प्रकार से किया है। सबसे पहले आप लोग यहाँ देखिए नौ तीन दो चार शून्य शून्य है। आपको शुरू का अंक लिखना है, उसके बाद का अंकों को दशमलव में लिखना है। तो नौ दशमलव तीन दो चार यहाँ तक लिखेंगे, उसके बाद हम लोग दस की घात के रूप में लिख देंगे, शून्य को लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो सीधा लिखेंगे नौ दशमलव तीन दो चार यहाँ तक लिखिए, उसके बाद यहाँ पे इसकी दस की घात के रूप में लिखिए। यहाँ पे देखिए दशमलव हमने यहाँ लगाया तो दशमलव के बाद कितने अंक हो जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, तीन दो चार शून्य शून्य, पाँच अंक हो गए, तो दस की घात पाँच लिख देंगे, यानी नौ दशमलव तीन दो चार गुने दस की घात पाँच।
दूसरा लिखेंगे, दूसरा है एक नौ नौ चार तीन शून्य, तो शून्य नहीं लिखते हैं, एक नौ नौ चार तीन यहाँ लिखते हैं, तो एक दशमलव नौ नौ चार तीन गुना दस। अब पहला अंक को यहाँ दशमलव लगाएं, उसके बाद पाँच अंक है तो दस की घात पाँच होगा। तीसरा होगा एक पाँच पाँच चार शून्य शून्य, तो इसके शून्य को छोड़िए, एक दशमलव पाँच पाँच चार इतना तक लिखेंगे और दस की घात यहाँ पे भी शून्य होगा क्योंकि एक के बाद पाँच अंक हैं तो दस की घात पाँच होगा। अगला दे रखा है छः चार सात पाँच शून्य शून्य, तो शुरू का अंक लिखिए छः, उसके बाद दशमलव लगा के चार सात पाँच यहाँ तक लिखेंगे, उसके बाद दस की घात के रूप में लिख देंगे, यानी छः दशमलव यहाँ पे छः दशमलव चार सात पाँच गुना, अब दस की घात कितनी होगी, छः के बाद कितने अंक हैं, एक दो तीन चार पाँच, पाँच अंक है तो दस की घात पाँच। अगला दे रखा है आठ पाँच नौ आठ आठ शून्य शून्य, तो शुरू का अंक लिखिए आठ, उसके बाद पाँच नौ आठ आठ यहाँ तक आप दशमलव के बाद लिखिए, तो आठ दशमलव पाँच नौ आठ आठ यहाँ तक लिखेंगे, उसके बाद दस की घात के रूप में लिखेंगे। तो आठ के बाद कितने अंक है, तीन और तीन छः, तो दस की घात छः होगा। ये तो हुआ इसका मानक रूप। अब नेक्स्ट इसमें कहता है कि आरोही क्रम में लिखिए। आरोही क्रम होता है संख्याओं को छोटे से बड़े में सजाना। तो सबसे पहले हम लिखेंगे इसमें सबसे छोटा, उसके बाद उससे बड़ा, फिर उससे बड़ा और उससे बड़ा, अंतिम में सबसे बड़ा। तो सबसे पहले आप लोग बताइए कि इसमें से सबसे बड़ा कौन सा होगा। जिसकी घात बड़ा वो संख्या बड़ी, जिसका घात छोटा वो संख्या छोटी। तो यहाँ पे सबसे बड़ा होगा दस की घात छः वाला, यानी आठ दशमलव पाँच नौ नौ आठ गुने दस की घात छः, ये बड़ा होगा। तो हमें इसके सबसे लास्ट में लिखना है। बाकी इन सभी को हम यहाँ से शुरू का अंक देख के सजा सकते हैं। शुरू में सबसे छोटा अंक यहाँ पे एक है, तो एक है इसमें भी, इसमें भी। दशमलव के बाद यहाँ नौ है, दशमलव के बाद यहाँ पाँच है, तो ये पहला होगा, यानी एक पाँच, एक दशमलव पाँच पाँच चार गुने दस की घात पाँच, सबसे पहला ये होगा सबसे छोटा, फिर उससे बड़ा ये, उसके बाद उससे बड़ा ये, और उसके बाद ये, और सबसे लास्ट में ये। इसी प्रकार लिख देंगे। यहाँ लिखेंगे बच्चा आरोही क्रम, तो सबसे पहले इसे लिखिए एक दशमलव पाँच पाँच चार गुने दस की घात पाँच, फिर वो लिखेंगे नौ वाला, यानी एक दशमलव नौ नौ चार तीन गुना दस की घात पाँच, फिर यहाँ लिखेंगे छः दशमलव चार पाँच, छः दशमलव चार सात पाँच गुने दस की घात पाँच, फिर लिखिए यहाँ पे नौ दशमलव तीन दो चार गुने दस की घात पाँच। यहाँ पे कई बच्चे मिस्टेक करते हैं कि वो आठ वाला लिख लेते हैं, लेकिन उसका घात आप देखिए कि उसका घात छः है तो वो सबसे लास्ट में होगा, यानी आठ दशमलव पाँच नौ नौ पाँच दशमलव पाँच नौ आठ आठ गुने दस की घात छः, ये सबसे अंतिम में होगा। इसके बाद ये आपको चिन्ह लगा देना है, सबसे बड़ा ये है और सबसे छोटा ये। तो बच्चों ये था प्रश्न उत्तर। इसके बाद हमारा पार्ट पाँच समाप्त हुआ। मैंने प्रश्नावली पाँच दशमलव एक से लेकर प्रश्नावली पाँच दशमलव तीन तक को अच्छी प्रकार से हल करवाया है। आप लोग प्लेलिस्ट से चेक कर सकते हो। इसके बाद हम स्टार्ट करेंगे पार्ट छः। पार्ट छः का नाम है अनुपात और समानुपात। बहुत ही शानदार तरीके से हम उसे हल कर लेंगे। धन्यवाद।